यूपी के इस जिले में मायके में रह रही महिला ने किया ऐसा काम कि सूचना पर पहुँच गई पुलिस, जमा हो गए ग्रामीण, मच गया हड़कंप। आप सभी का Sabse Tez Khabar Shravasti चैनल में स्वागत है। चैनल को लाइक, शेयर एवं सब्सक्राइब करें, साथ ही घंटी का बटन दबाना ना भूलें, जिससे हर खबर आपको सबसे पहले मिलती रहे। खबर यूपी के संतकबीरनगर से है, जहाँ पर मायके में रह रही महिला तीन बच्चों के साथ कुएँ में जा कूदी। दो बच्चों और मां की हुई मौत, मानसिक रोगी बताई जा रही है महिला। मां और बच्चों की मौत से इलाके में मच गया हड़कंप। एक बच्चे की हालत बताई गई नाजुक, अस्पताल में कराया गया भर्ती, जहाँ पर हो रहा है उपचार। पुलिस ने शवों को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेजकर शुरू की कार्रवाई। थाना दुधारा क्षेत्र के पचदेवरा गाँव की यह घटना है, जहाँ पर पुलिस के साथ साथ एसपी भी मौके पर पहुँचे। इस दौरान जब एसपी सत्यजीत गुप्ता से बातचीत की गई तो उन्होंने बताया कि महिला ने यह कदम उठाया, वो अपने मायके में रह रही थी और तीन बच्चों के साथ वो कुएँ में जा कूदी। घर के पास ही कुआँ बना था, जिस कुएँ का यह पूरा मामला है। जब इसकी जानकारी पुलिस व ग्रामीणों को हुई तो ग्रामीणों ने सभी को बाहर निकाला, जिसमें से दो की मौत हो गई, जबकि एक बच्चे का उपचार कराया जा रहा है।
थाना दुधारा पर सूचना मिली कि एक महिला जिसका नाम फिरदौस खातून है, जो ग्राम पंचदेवरा की रहने वाली है, अपने तीन बच्चों के साथ कुएँ में कूद गई है। सूचना पे तुरंत मौके पर पुलिस पहुँची, वहाँ पर जाँच पड़ताल किया। जाँच के क्रम में मालूम चला दोपहर लगभग 12 बजे के आसपास फिरदौस खातून अपने तीन बच्चों के साथ, जिसकी उम्र लगभग एक बच्चे की सात, एक बच्चे की पाँच और एक अभी नवजात शिशु था, ये तीनों के साथ महिला उसी अपने घर के सामने एक कुआँ है उसमें कूद गई है, अपने मायके में रहती थी। जब इसकी सूचना गाँव वालों को मिली, गाँव वालों ने तुरंत उसको बाहर निकालने का प्रयास किया और लगभग आधे घंटे के अंदर महिला को और उसके तीन बच्चों को बाहर निकाला। जब बाहर निकाला तो जो नवजात शिशु था उसकी वहीं मौके पर ही डेथ हो गई थी। जो इसकी और जो दो शेष बचे हुए बच्चे थे और महिला थी, इसको तत्काल अस्पताल रेफ़र किया गया, अस्पताल भेजा गया। वहाँ पे अस्पताल में एक जो इसका बच्चा था वहाँ पे उसकी डेथ हो गई। उसके उपरांत जब इसकी महिला को और बच्चे को बस्ती ले जाया गया रेफ़र करके, तो वहाँ पे अस्पताल में जब महिला और उसका एक बच्चा पहुँचा तो वहाँ पे महिला फिरदौस खातून की डेथ हो गई। उसमें जो इसका एक बच्चा शेष है, अभी उसका इलाज चल रहा है, इसको अभी रेफ़र करके हायर सेंटर भेजा गया है। अभी बच्चे की स्थिति अभी स्टेबल है। पूरी घटना में वहाँ पुलिस ने पहुंचकर जो डेड बॉडीज़ हैं इनको अपने कब्जे में ले लिया है। इनका पंचायतनामा भरा जा रहा है, पोस्टमार्टम की कार्रवाई कराई जाएगी और आगे जो भी परिवारजनों के द्वारा तहरीर मिलेगी उस पर अग्रिम विधिक कार्रवाई अमल में लाई जाएगी।